मैं हूं डॉक्टर एच एस रावत और आज मैं आपको जानकारी दूंगा कि बहुत बड़ा रिलीफ धीरे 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 प्रकृति की तरफ आने वाला है। जैसे कि पिछले तीन चार एपिसोडों में हमने कहा कि कुछ ग्रह वक्री हुए, कुछ अच्छी स्थिति में आए। पृथ्वी के ऊपर इस समय पॉजिटिविटी, सकारात्मक ऊर्जा आने के संकेत आ चुके हैं। आज मैं इसी श्रृंखला में एक और ग्रह जिसके कारण ये कहर हुआ उसकी शुरुआत, यानी देवगुरु बृहस्पति, वो नीच के चल रहे थे। जिस समय 2026 में 2019 26 दिसंबर को ग्रहण पड़ा था, उस समय छह राशियों के साथ धनु राशि पर वो स्वयं भी पीड़ित थे। आजकल वो नीच अवस्था में है, लेकिन देखिए जब वक्त आता है तो अच्छा वक्त आना शुरू हो जाता है। बृहस्पति 14 तारीख से वक्री होने शुरू हो जाएंगे। नीच अवस्था में हैं लेकिन वक्री होंगे। अब इस कंसेप्ट को मैं समझाऊंगा तो आपको बहुत अच्छा लगेगा। ये कहूं कि कोई व्यक्ति अगर नीच हो गया है, परम नीच हो गया है, बहुत बुरा है, बुरा कर रहा है, दुष्ट प्रकृति का है, और वो बुराई करने से हट जाए, यानी पीछे आना शुरू हो जाए, तो इसका मतलब वो बुरा तो नहीं करेगा। बृहस्पति देव बुरा कर रहे थे, अब वो नीच में थे, 14 तारीख से नीच अवस्था से उल्टे हो जाएंगे। आप इसको ऐसे समझ सकते हैं कि कोई व्यक्ति अगर किसी की हत्या करने जा रहा हो और गर्दन पर तलवार लगा करके और वापस आ जाए तो व्यक्ति तो बच गया। तो यही नीच ग्रह का प्रभाव होता है। नीच में वक्री होना, नियम ये कहता है पाराशर जी का, अगर कोई ग्रह नीच हो और वक्री हो जाए तो उसकी नीचता समाप्त हो जाती है। अगर कोई ग्रह उच्च का हो और अगर वो वक्री हो जाए तो उसकी उच्चता समाप्त हो जाती है। अगर कोई छठे, आठवें, बारहवें भाव में ग्रह वक्री हो जाए तो उसका जो बुरा फल है वो कमजोर हो जाता है। ये प्रकृति का नियम। तो आज मैं इसी से धीरे धीरे पर्द दर पर्द पर्दा हटाऊंगा कि आठ राशि वालों के लिए तो बहुत ही अच्छा है, चार राशि वालों के लिए थोड़े से संकेत हल्के से अच्छे नहीं होंगे, वो उपाय से ठीक किया जा सकते हैं। अब मैं शुरुआत करता हूं कि बृहस्पति 14 तारीख से नीच अवस्था से वक्री होगा, उसकी पॉजिटिविटी आनी शुरू होगी और जितना बृहस्पति पॉजिटिव होगा उतना अच्छा मिलेगा, उतना ही पॉजिटिव होने का योग बनेगा और नेचर के अंदर अमृत वर्षा होगी। देव गुरु है, बृहस्पति देव हैं, प्रकृति में जीवन देते हैं, पांच चीजों के कारक हैं, बृहस्पति अगर नीचता को छोड़ेगा तो धन बढ़ेगा, संतान का सुख बढ़ेगा, भाग्य की वृद्धि, कैरियर और स्वास्थ्य लाभ और ये सब चीज़ें होंगी। शुरुआत करते हैं, लेकिन उससे पहले आपसे निवेदन करूंगा, मेरा YouTube channel doctor H S Rawat और मेरा Facebook page astro TV, आप इसको लाइक करें, फॉलो करें, सब्सक्राइब करें और वीडियो आपको अच्छा लगता है तो आप इसको शेयर करें और इस वीडियो को शेयर जरूर करना चाहिए। बहुत सारे लोग डिप्रेशन में, तनाव में हैं, मीडिया की रिपोर्टें सुन सुन के उनको डिप्रेशन आता है, लेकिन ये वीडियो उनके लिए रामबाण का काम करेगा। अब हम मित्रों शुरुआत करते हैं। कौन कौन सी राशि आठ ऐसी हैं, उन्हीं के बीच में उन चार राशियों की भी जानकारी दूंगा कि उन राशियों को कैसे सावधान रहना पड़ेगा और क्यों रहना पड़ेगा। अभी शुरुआत करते हैं हम मेष राशि से। मेष राशि वालों, आपकी राशि का स्वामी मंगल वो लाभ स्थान पर है, एक अच्छी स्थिति में है। आपके जो कैरियर का घर है वहां पर बृहस्पति नीच होकर के वक्री हुआ, भाग्य की तरफ जा रहा है। इसका मतलब भाग्य वृद्धि के योग, खर्चों में कमी आने की शुरुआत हो जाएगी। एक बहुत अच्छा एक साइन आपको आ रहा है, स्वास्थ्य में सुधार आएगा। और मेष राशि वालों के लिए आयु का स्वामी लाभ स्थान पर है, इसका मतलब आपकी आयु वृद्धि, आपके संक्रमण होने की स्थिति में आपका स्वास्थ्य लाभ, आयु का लाभ आपके लिए बहुत अच्छा एक योग बनता है। अब हम बात करते हैं वृष राशि की। वृष राशि में स्वयं शुक्र और बुध की युति है, केंद्र त्रिकोण राजयोग, मालव्य नाम का महापुरुष राजयोग, बहुत ही शानदार एक योग बना हुआ है यहाँ पर। इसका मतलब आप बहुत भाग्यशाली हैं, आपके स्वास्थ्य में सुधार होगा, धन की वृद्धि, संतान का सुख मिलेगा, संतान के स्वास्थ्य में वृद्धि होगी। अब यहां पर बृहस्पति वक्री हो रहा है भाग्य स्थान से, भाग्य स्थान तक तो ठीक है, इसका मतलब लाभ और भाग्य के लिए ठीक है, लेकिन जब बहुत ज्यादा वक्री हो जाएगा तो फिर वो मृत्यु स्थान में जाएगा। लेकिन 30 जून तक आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। अब हम बात करते हैं मिथुन राशि की। मिथुन राशि के अंदर ये अष्टम भाव में वक्री है, शनि के साथ वक्री है, 3 डिग्री 6 कला के ऊपर वक्री है। अब अष्टम भाव में रहने के कारण कोई ग्रह वक्री हो जाए, वहां से बुराई की जगह से बाहर निकलने की कोशिश करे तो आपके लिए पॉजिटिव साइन बनाएगा, अच्छा करने की योग करेगा। इसका मतलब जैसे कि मैंने वृष राशि में कहा मृत्यु स्थान की तरफ मूव कर रहा है तो 30 जून के बाद थोड़ा सा तनाव में आएगा, लेकिन मिथुन वालों के लिए तो काफ़ी अच्छी स्थिति आ रही है।
अब यहाँ कर्क की अगर मैं बात करूं तो कर्क राशि के अंदर अभी तक 30 जून तक तो अच्छा है, लेकिन 30 जून के बाद रोग स्थान पर जाएगा। तो इसका मतलब ये रहा कि वृष और कर्क राशि वालों के लिए दो जगह थोड़ा सा इनको सावधानी की जरूरत होगी। सिंह राशि वालों के लिए बहुत अच्छा रोग स्थान से निकलेगा, धीरे धीरे अपनी तरफ जाएगा, संतान के सुख के लिए बहुत अच्छा, आपकी आयु के लिए बहुत अच्छा है। और सिंह राशि के अंदर एक और मालव नाम का महापुरुष राजयोग बना हुआ बहुत ही सुंदर है, और केंद्र त्रिकोण राजयोग भी बना हुआ है, ये भी बहुत सुंदर है, तो आपके लिए काफ़ी अच्छा है। कन्या राशि की अगर मैं बात करता हूँ, आपकी राशि का स्वामी बुध भाग्येश और धनेश शुक्र के साथ बैठा हुआ है, बहुत ही शानदार योग बना हुआ है। अब यहाँ बात करते हैं बृहस्पति की। बृहस्पति के पास दो डिपार्टमेंट है, पत्नी का और माँ का। ये यहाँ से वक्री होकर के माँ के घर की तरफ, सुख साधन की तरफ जाएगा। माँ के लिए, वैवाहिक जीवन के लिए, पत्नी के लिए, सुख साधन के लिए, नई चीज़ खरीदने के लिए बहुत अच्छा है, और संतान के ऊपर जो इसका कष्ट चल रहा था वो निकल जाएगा। तुला राशि की अगर मैं बात करूं तो तुला राशि के अंदर राशि का स्वामी शुक्र मृत्यु स्थान में है, बुध के साथ है। यहां पर ये योग थोड़ा सा कमजोर होता है और यहां गुरु तीसरे भाव की तरफ चला जाएगा, वहां पर भी वो कमजोर होता है। तो तुला राशि वालों को थोड़ा सा अपना ध्यान रखना पड़ेगा। वृश्चिक राशि के लिए तो बहुत अच्छा है, धन के लिए, संतान के सुख के लिए राजयोग कारक है, काफी अच्छा है। कालसर्प योग जरूर यहाँ पर बना हुआ है। धनु राशि की अगर हम बात करते हैं तो राशि का स्वयं का स्वामी है गुरु और धन भाव पर है भी। स्थान हानि करोति जीवे पाप प्रभावे, तो यहाँ पर ये पाप प्रभाव में होकर के धन का नुकसान इसने किया, परिवार को तकलीफ दी, लेकिन अभी ये वक्री होकर के धनु की तरफ जा रहा है, बहुत अच्छा है। मान सम्मान में प्रोग्रेस, माँ का, स्वयं का, आपका स्वास्थ्य बहुत अच्छा होगा और पांच चीज़ें आपकी वृद्धि में आएंगी, धन, संतान सुख, भाग्य, कैरियर और लाभ, और स्वास्थ्य लाभ अच्छा हो जाएगा। मकर की अगर बात करें तो मकर के लिए भी बहुत अच्छा है, क्योंकि राशि के अंदर ही है। तीस जून तक तो बहुत अच्छा है, तीस जून के बाद स्वराशि में केतु के साथ जाएगा, वहाँ भी बहुत अच्छा है। और मकर राशि में बृहस्पति नीच वक्री हुआ है, लेकिन यहाँ पर इसको दिशा बल मिल जाता है। यहाँ पूरब दिशा होती है, यहाँ बहुत पावरफुल है। कुंभ राशि वालों के लिए भी अच्छा है, लाभ और धन का स्वामी खर्च के घर में है। तीस जून के बाद वो स्वराशि में आएगा तो बहुत अच्छा लाभ देगा, यहाँ पर भी बहुत अच्छा है। मिथुन राशि की अगर, मीन राशि की अगर बात करते हैं तो राशि का स्वामी और कैरियर का स्वामी, मान सम्मान का स्वामी, स्वास्थ्य का स्वामी अब अपने घर में आएगा। इसका मतलब लाभ स्थान से वक्री होकर के स्वराशि की तरफ जाएगा, बहुत शानदार योग, स्वास्थ्य में वृद्धि, कैरियर में वृद्धि, मान सम्मान में वृद्धि, बहुत अच्छा योग बनता है। इसका मतलब ये रहा कि चार राशियों में जहां पर सप्तम से छठे में जाएगा, नवम भाव से अष्टम में जाएगा, लगन से जाएगा बारहवें भाव में या चौथे भाव से तीसरे में जाएगा, ये जो चार राशि हैं यहाँ पर इसकी स्थिति थोड़ी सी पॉजिटिव नहीं आती है। लेकिन फिर भी वक्री होने का मतलब ये रहा कि उसकी नीचता में कमी आ गई और वो शुभता की तरफ जा चुका है। कौन से भाव में जाएगा उसकी चिंता मत करिए। आठ राशियों के लिए बहुत अच्छा हो गया, इसलिए टेंशन फ्री होकर के अपनी ज़िंदगी को जी सकते हैं। ये जो बीमारी का जो कहर चल रहा है ये धीरे धीरे समाप्ति की तरफ जाएगा, क्योंकि मई के अंदर बहुत बड़े चेंजेज हो रहे हैं। मई के अंदर शनि का वक्री होना, शुक्र का वक्री होना, गुरु का वक्री होना, और धीरे धीरे ग्रह बदल रहे हैं, पावरफुल स्थिति में जा रहे हैं, तो एक काफ़ी अच्छा योग हमारे पास आ रहा है। मित्रों, ये था बृहस्पति का। आगे और ग्रह अच्छे होने वाले हैं जो के पूरे विश्व को इस कहर से निकालेंगे, उसकी जानकारी भी आपको देता रहूंगा मैं। अभी मैं आपसे याद लेता हूँ।
और भी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन दबाएं। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर करें। साथ ही अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। धन्यवाद।